हेलो दोस्तों वेलकम डो लॉजिकल ब्रोज डॉट आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा अगर आपके पास एक आइफोन 6s है तो आपको अपग्रेट क्यों नहीं करना चाहिए या फिर आप खरीदने की सोच रहे हो आइफोन 6s या फिर 6 तब क्यों क्यों खरीदना चाहिए और उसके कुछ फीचर्स बताने वाला है तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए तो दोस्तों इसमें पहली बात यह है कि इसमें आपको एक 4.7 इंच का डिस्प्ले मिलता है और यह फोन 100 यूजेज के लिए बहुत अच्छी है इसमें आपको 8 मेगा पिक्सल का कैमेरा मिल जाता है जो की 1080p तक सूट कर सकता है अगर आप स्लो मोशन रेकोडिंग करना चाहता है तो आप 720 में 240 फ्रेंज तक भी रेकोड कर सकते हो जैसे कि 2017 में एपल ने अपना अपडेट लॉंच किया है iOS 11.1 वो भी इसमें आपको मिल जाता है और इस अपडेट के बाद यह फोन अभी बहुत ही स्मूथ लगता है अभी तीन साल के बाद भी अगर आप इसकी बैटरी लाइफ की और देखे तो यह तीन से चार घंटे तक देती है बैटरी बेकप अगर आप नॉर्मल यूजज करते हो तो और इसकी दो फीचर से जो आप आइफोन 10 से कंपेर कर सकते हो वह है फिंगरप्रिंट और हैडफोन जेक फिंगरप्रिंट आपको होम बटन में ही एंबेड मिल जाता है जो कि बहुत ही कन्विनेंट वे अपने फोन को अनलोग करना और दोस्तों इसके हैडफोन जेक से आप इसली कोई भी प्रैडफोन और गीच सुनना है दोस्तों यह अगर आप बाई करना चाहते हो तो आप हीबे पर जाकर चेक कर सकते हो यह बहुत ही चीफ प्राइज में अभी मिलता है जो कि 22,000 यह 25,000 के आसपास फ्लक्च्ट होता रहता है और वह भी 128 GB वाला वेरियंट दोस्तों इस हुआ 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 ह